हेलो दोस्तों, आज हम बनाएंगे चना दाल की khastakachori और ये कचौड़ी बहुत ही स्वादिष्ट लगती हैं। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। चना दाल की khastakachori बनाने के लिए हमने ली है एक कप चना दाल। अब आप सोच रहे होंगे ये दाल कैसी है, भीगी हुई भी नहीं है और एकदम ड्राई है। यही तो हमारी खासियत है चना दाल कचौड़ी की, क्योंकि हम बना रहे हैं इंस्टेंट चना दाल khastakachori. और अब दाल को सबसे पहले तो हम पानी से अच्छे से वॉश करेंगे। इसे हमें एक या दो बार नहीं, चार से पाँच बार बढ़िया से वॉश करना है पानी से, इस तरह से। और ये देखिए हो गई ना हमारी दाल बढ़िया से एकदम साफ, सुंदर सुंदर निकल आई है। देखिए नहाने धोने के बाद अच्छी लग रही है ना। <laughs> तो चलिए अब इसको हम करेंगे ग्राइंड। डाल देते हैं इसको हम मिक्सी के जार में। ये देखिए अब हमें इसमें ऐड करना है पानी, थोड़ा सा पानी, बस हाफ कप देखिए वाटर हमने इसमें ऐड किया हुआ है। ज़्यादा नहीं ऐड करना है क्योंकि दाल को हमें बहुत ज़्यादा गीला भी नहीं करना है। और अब हम इसे ग्राइंड कर लेंगे। ये देखिए हो गई ना बढ़िया से, पिस गई ना अच्छे से। और इसको ना हमने एकदम पेस्ट नहीं बनाया है, मतलब बारीक पेस्ट नहीं बनाया, दानेदार पीसा। ये देखिए है ना एकदम दानेदार, ऐसा ही बस पीसना है हमें इसे। और आपको इंस्टेंट चना दाल कचौड़ी बनाने का एक और आसान तरीका बताते हैं, वो ये कि आपको इसमें ना तुरंत दाल पीसनी पड़ेगी, ना दाल को भिगोना पड़ेगा। बस आपको क्या करना पड़ेगा, आप ड्राई दाल मतलब चने दाल जो है बिना भीगी हुई, उसको आप किसी साफ कपड़े से पोंछ लीजिए और उसको आप मिक्सी के जार में डालकर हल्का छोटा-छोटा दानेदार पीस लें। जैसे सूजी होती है ना, मोटी वाली सूजी, उस टाइप से आप इसको पीस कर रख लीजिए, डब्बे में भर के रख दें। और जब भी आप चना दाल की कचौड़ी बनाएं तो आप उसे 10 मिनट के लिए भिगो दें, साथ में ही उसमें सूजी भी ऐड कर दें। अभी हम आगे आपको वीडियो में बताएंगे कि कितनी इसमें सूजी ऐड करनी है, उसी के अकॉर्डिंग आप सूजी ऐड कर दें और 10 मिनट के लिए बस भीगने दें। उसके बाद अपनी चना दाल कचौड़ी बना सकते हैं। तो है ना एकदम सिंपल तरीका तुरंत इंस्टेंट कचौड़ी बनाने के लिए। और इसे हमने अब एक बॉल में निकाल लिया है। और अब हम इसमें ऐड करेंगे हाफ कप सूजी। हमने आपको बताया था ना कि आगे वीडियो में बताएंगे कितनी सूजी ऐड करनी है। ये देखिए आधा कप ही हमने सूजी ऐड की है एक कप चना दाल में, और आधा ग्लास पानी, बस आधा ग्लास ही पानी ऐड करेंगे क्योंकि दाल में हमने ऑलरेडी आधा कप पानी ऐड किया हुआ था। और सूजी के साथ हमें आधा ग्लास पानी इसलिए ऐड करना है क्योंकि सूजी भी अब फूलेगी, इसलिए 10 मिनट के लिए इसे हम ढक कर के रख देंगे। अच्छे से देखिए हमने पानी के साथ मिक्स कर दिया है सभी चीज़ों को। और देखिए एक कप चना दाल आधा कप सूजी में बस आधा ग्लास पानी हमने ऐड किया है। और दाल और सूजी थोड़ा सा फूल जाए इसके लिए हम इसे 10 मिनट के लिए ढक कर के रख देंगे। 10 मिनट हो गए हैं और दाल को भी देखिए चेक कर लेते हैं। देखिए दाल और सूजी बढ़िया से फूल गए हैं, हल्का सा देखिए टाइट भी हो गए हैं। आपको लग रहा होगा कि अब चम्मच से चला रहे हैं तो थोड़ा सा इसमें थिकनेस आ गई है। पहले हल्की सी ये देखिए इसमें पानी था, अब बिल्कुल ही पानी सूख गया है। तो अब हम इसे बड़े बर्तन में निकाल लेंगे क्योंकि अभी हमें इसमें आटा ऐड करना है, कुछ मसाले ऐड करेंगे तो इस बॉल में हमारा हर चीज़ मिक्स नहीं हो पाएगा, तो इसलिए इसे हम बड़े बर्तन में निकाल लें।
और अब हम इसमें ऐड करेंगे हाफ टी स्पून जीरा, हाफ टी स्पून सौंफ, हाफ टी स्पून अजवाइन, वन टीस्पून धनिया पाउडर और रेड चिली पाउडर हम इसमें बहुत ही कम ऐड कर रहे हैं, बस एक दो पिंच ही हमने ऐड किया है क्योंकि इसे बच्चे भी खाएंगे। दाल की कचौड़ियाँ बच्चों को भी बहुत पसंद होती है। वन टीस्पून नमक ऐड किया है और दो पिंच हमने इसमें हींग ऐड की है और ये दो टीस्पून हम कसूरी मेथी इसमें ऐड कर रहे हैं। कसूरी मेथी को हाथ से हल्का सा क्रश कर लेंगे, फिर ऐड करेंगे, क्योंकि क्रश करने के बाद ना इसकी स्मेल बहुत ही अच्छी आती है। ये देखिए बढ़िया से क्रश हो गई, इसमें हमने ऐड कर दिए। और अब हम इसमें ऐड करेंगे आटा। पहले तो देखिए हम एक कप आटा ऐड करेंगे, धीरे धीरे आटा ऐड करेंगे क्योंकि एक साथ ज़्यादा सा आटा ऐड कर दिया ना तो फिर सिर्फ आटे का ही स्वाद आएगा कचौड़ी में, दाल और सूजी का नहीं आएगा। इसलिए एक कप आटा पहले ऐड कीजिए, अच्छे से इसे मिक्स कर लें और जब थोड़ा सा ये मिक्स हो जाए तब फिर से हम इसमें थोड़ा सा देखिए आटा ऐड करेंगे। अभी देखिए थोड़ा सा गीला लग रहा है, इसमें हम आधा कप आटा और ऐड करेंगे, ज़्यादा आटा ऐड नहीं करेंगे, बस इससे ज़्यादा हमें इसमें आटा नहीं ऐड करना है। और देखिए अगर आप दाल जब भिगोते हैं ना दस मिनट के लिए, जो हमने इंस्टेंट कचौड़ी जो बना रहे हैं, तो अगर आप उसमें ज़्यादा पानी आप कहीं उसमें ऐड कर देंगे तो आपके दाल की कचौड़ी में आटा ज़्यादा लगेगा। इस बात का ध्यान ज़रूर रखें जब भी दाल को भिगोएं, दाल में पानी को बहुत ही कम मात्रा में ऐड करें, क्योंकि जितना कम आप पानी ऐड करेंगे उतना ही आटा कम लगेगा। और अगर आप दाल को बहुत ज़्यादा गीला कर देंगे तो उतना ही ज़्यादा आपकी दाल की कचौड़ी में आटा लगेगा। तो अब हम क्या करेंगे, आटा हमने देखिए अच्छे से गूँथ लिया है और इसमें ना हमने मोयन नहीं ऐड किया है। आप चाहें तो अगर आपको बहुत ज़्यादा ही, जैसे कोई बुजुर्ग है घर में और आपको उसके लिए बहुत सॉफ्ट कचौड़ी बनानी, क्योंकि ठंडी होने के बाद सॉफ्ट हो जाती है ना, तो उसमें आप एक बड़ा चम्मच मोयन ऐड कर सकते हैं, मतलब तेल एक बड़ा चम्मच। जब आप आटा को गूँथें तो आप एक बड़ा चम्मच तेल ऐड कर दें, तो क्या होगा, ठंडी होने के बाद बहुत सॉफ्ट रहेंगी। कोई बुजुर्ग होगा जिसके दांत कमज़ोर होंगे वो भी आराम से खा सकता है। और अब हम ना हल्की सी मोटी लोई बनाएंगे, क्योंकि कचौड़ी थोड़ी सी भाई मोटी अच्छी लगती है, बहुत ज़्यादा पतली कचौड़ी अच्छी नहीं लगती है। और आपने जब भी खाई होंगी हल्की मोटी कचौड़ी खाई होंगी, बढ़िया लगती है क्रिस्पी क्रिस्पी। तो ये देखिए इन्हें हम बेल लेंगे, बहुत पतला बेलने की ज़रूरत नहीं है। इस तरह से ये देखिए मोटी है हल्की सी ना, और बस इसी तरह से हम हल्की सी मोटी मोटी कचौड़ियाँ बेल लेंगे, हल्की सी मोटी हल्की सी छोटी। अब कचौड़ियाँ हमारी जब बिल जाए ना थोड़ी सी, तब हम इन्हें करेंगे फ्राई। और अब मीडियम फ्लेम पे हमने पैन में ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया है। और ये देखिए ऑयल गर्म हो गया है, इसमें हम अपनी कचौड़ियों को ना तल लेंगे बढ़िया से। पहले तो एक कचौड़ी डालेंगे, इसको बढ़िया से देखिए फूलने देंगे। ये देखिए फूल गई ना बढ़िया से, इसको पलट के दूसरी तरफ भी देखिए अभी सेकेंगे। हाँ ये देखिए पलट दिया ना। अब हम इसमें दूसरी कचौड़ी भी डाल देंगे।
उसको भी बढ़िया से देखिए फूलने देंगे। ये देखिए वो भी फूल गई है और इसे भी हम पलट कर दूसरी तरफ से सेक लेंगे। और कचौड़ियों को हम हाई फ्लेम पे नहीं सेकेंगे, लो टू मीडियम फ्लेम पर ही इन्हें सेकेंगे। और ये देखिए बढ़िया सा गोल्डन ब्राउन कलर आ गया ना कचौड़ी में। इसे अब हम निकालेंगे अलग प्लेट में। तो लीजिए हमारी चना दाल की khastakachori बन करके एकदम तैयार है। और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।